नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Dev MTR. ये है Yamaha R one five V three B S six का Racing Blue कलर। ये डुअल चैनल एबीएस के साथ आती है और इसमें चार कलर का ऑप्शन मिलता है। Yamaha R one five V three का Racing Blue कलर जो कि एक अच्छी रोड प्रेजेंस देता है और इसका कलर काफ़ी प्यारा लगता है। तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं, इसकी माइलेज कितनी है और इसकी ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक पूरा ज़रूर देखना। स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो इसके वाइजर के ऊपर एक ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड का ग्लास मिल जाता है जिसके ऊपर नंबर प्लेट का ऑप्शन भी दिया है और यहाँ पर आपको साइड मिरर काफ़ी यूनिक और प्रीमियम डिज़ाइन के मिल जाते हैं और इसका जो वाइजर है वो भी ग्लॉसी फिनिश में दिया है। और इसके नीचे की साइड में आपको जो है एयर वेंट मिल जाता है एयर जाने के लिए। और इसकी हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको फुली एलईडी हेडलाइट मिल जाती है जिसके साइड में आपको जो है एलईडी डीआरएल्स भी दी गई है। और यहाँ पर आपको जो है r15 का स्टिकर मिल जाता है और यहाँ भी आपको जो है एलईडी डीआरएल्स के साथ हेडलाइट मिल जाती है। और इसके इंडिकेटर की बात करें तो यहाँ पर आपको बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं। इसका फ्रंट वाला मडगार्ड ब्लैक मैट फिनिश का दिया गया है जो कि विदाउट कलर है और यहाँ से आप इसके टायर की ग्रिप को देख सकते हो। और इसके ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पर आपको dual channel ABS braking system मिल जाता है। इसके फ्रंट की डिस्क का डायमीटर दो सौ बयासी एम एम का दिया गया है और इसका जो फ्रंट टायर साइज है वो सौ अस्सी सत्रह का है। इसमें एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और सेवनटीन इंचेस के ब्लू कलर के एलॉय व्हील दिए गए हैं। और यहाँ पर टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके फ्रंट में। अब इसके ओवरऑल कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। और यहाँ पर बीबीए वेरिएबल वाल्व एक्चुएशन का लोगो मिल जाता है और यहाँ पर एबीएस का लोगो यहाँ भी आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर r15 version 3 का ग्राफिक्स दिया गया है और इसके नीचे की साइड में Yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसकी साइड की तरफ से देखें तो यहाँ से इसकी जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव दी गई है। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको जो है Yamaha का लोगो मिल जाता है। और इसका जो फ्यूल टैंक है वो काफ़ी यूनिक सा डिज़ाइन किया गया है, जैसा कि यहाँ से आप इसकी डिज़ाइन को देख सकते हो। और इसके ऊपर जो पार्ट लगे हुए हैं वो फाइबर के दिए गए हैं और यहाँ पर r15 और फ्यूल टैंक का ढक्कन दिया है। और इसकी फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 11 लीटर की दी गई है। और यहाँ से आप इसकी सीट क्वालिटी को देख सकते हो। इसकी जो सीट क्वालिटी है वो राइडर के लिए काफ़ी कंफर्टेबल मिल जाती है। और यहाँ पर सीट का लॉकर दिया गया है, लेकिन पिलियन के लिए यहाँ पर आपको जो है कंफर्टेबल सीट नहीं मिलती है। और यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल की जगह प्लास्टिक के एयर वेंट मिल जाते हैं जो कि यूज करने के लिए दिए गए हैं। और यहाँ से आप इसके पीछे वाले टायर के साइज़ की बात करें तो यहाँ पर 140 70 17 का टायर साइज़ मिल जाता है। और इसके जो रियर में आपको 220 एम एम की डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है जो कि एबीएस के साथ दी गई है। और यहाँ पर 17 इंचेस के ब्लू कलर के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। और इसका जो पीछे वाला जो टायर है वो रेडियल का दिया गया है, आगे वाला रेडियल का टायर नहीं है। और यहाँ पर आपको एक टायर हगर मिल जाता है जो कि काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है। और इसके सस्पेंशन की बात करें रियर की तो यहाँ पर आपको मोनोक्रॉस लिंक टाइप का सस्पेंशन देखने को मिल जाता है इसके रियर में। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिज़ाइन को देख सकते हो। इसके ऊपर जो पार्ट लगे हुए हैं वो फाइबर के प्लास्टिक के दिए गए हैं, मेटल के नहीं हैं। और यहाँ पर आपको कार्बन फिनिश देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट और ब्रेक पैड दिया गया है जो कि एल्यूमिनियम का है। और यहाँ से आप इसके ब्रेकिंग सिस्टम को देख सकते हैं, जैसा कि इस बाइक में dual channel ABS braking system दिया गया है। अब इसकी पीछे की सीट की हाइट की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा दी गई है। और यहाँ से आप इसकी टेल लैम्प की डिज़ाइन को देखें तो जो कि काफ़ी यूनिक सी डिज़ाइन मिल जाती है। इसमें एलईडी के बल्ब दिए गए हैं और यहाँ पर आपको जो है नॉर्मल बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं शार्प टाइप के। और यहाँ पर रिफ्लेक्टर भी दिया गया है और इसके मडगार्ड के दोनों साइड में भी आपको राउंड शेप के रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। अब इसकी सीट की ऊपर की साइड में देखें तो यहाँ भी आपको जो है ग्राफिक्स की लोगो देखने को मिल जाता है। और इसके पीछे की साइड में देखें तो यहाँ पर आपको जो है एक ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड दिया गया है। और यहाँ पर इसका जो चैन सेट कवर है वो भी ओपन दिया गया है जो कि प्लास्टिक का है। और यहाँ पर पिलियन के लिए भी एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है और राइडर के लिए भी यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है जो कि एल्यूमिनियम के दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको सिक्स गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है साइड स्टैंड मिलता है, इसमें आपको मैन स्टैंड नहीं मिलता है। इसमें 170 mm की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है और इसके नीचे की साइड में Yamaha का लोगो मिल जाता है। और इसकी साइड में भी आपको r15 और वर्जन 3 का ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर BVA variable valve actuation का लोगो दिया है और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर भी आपको Yamaha का लोगो देखने को मिल जाता है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें 155 सीसी का liquid cooled four stroke S O S C four valve B S six fuel injected engine दिया गया है, जिसकी मैक्सिमम पावर है 18.6 पी एस की 10,000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 14.1 एनएम का 8500 आरपीएम पर। इसमें आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है। इसका कर्व वेट है एक सौ बयालीस के जी और इसका जो एक्सीलरेशन है वो है 3.40 सेकंड में 60 किलोमीटर पर आवर का। और इसके माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको 50 टू 55 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की तो यहाँ पर आपको फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल मिल जाता है। इसकी चाबी को ऑन करने के बाद इसके मीटर कंसोल में सबसे पहले आपको हाई बडी देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको Yamaha की ब्रांडिंग दी गई है और यहाँ पर एबीएस की indication light, main headlight indication light और टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ पर फ्यूल की रीडिंग देख सकते हैं और यहाँ पर आप किलोमीटर पर आवर स्पीड देख सकते हैं और यहाँ पर आरपीएम की रीडिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आप इसके किलोमीटर की रीडिंग देख सकते हैं, जैसा कि ये सात किलोमीटर चल चुकी है। और यहाँ से आप इसकी ट्रिप मीटर की रीडिंग देख सकते हैं और यहाँ पर आपको जो है गियर पोजीशन इंडिकेशन की लाइट देखने को मिल जाती है, जैसा कि इस बाइक में आपको सिक्स गियर मिल जाते हैं, जैसा कि आप इसकी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है engine malfunction light, indication light और टेम्परेचर लाइट और गियर न्यूट्रल लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जो है बटन मिल जाती है इस मीटर कंसोल को एडजस्ट करने के लिए। और यहाँ पर आपको जो है एक ब्लैक कलर की हैंडल बार रॉड मिल जाती है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव दी गई है। और इसके स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर आपको low beam, high beam switch और इसी में आपको पासिंग का स्विच मिल जाता है। और इसके नीचे आपको जो है इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। इस बाइक में आपको डुअल हॉर्न मिल जाता है। और यहाँ पर आपको जो है इसके दूसरी साइड में इंजन किल का स्विच दिया है और यहाँ पर आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। और जैसा कि दोस्तों अब मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुना देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके इंजन का साउंड सुन सकते हो। आपको इसके इंजन का साउंड कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब दोस्तों आप इसके एग्जॉस्ट का भी साउंड सुन सकते हो यहाँ से। तो आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसकी ऑन रोड कीमत की। तो ये Yamaha R one five V three का Racing Blue कलर है और इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो एक लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ रुपये है। और इसका जो रजिस्ट्रेशन अमाउंट है वो सत्रह हज़ार सात सौ पचानवे रुपये है। और इसका जो इंश्योरेंस है वो दस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रुपये का है। और इसका जो टोटल ऑन रोड प्राइस है वो एक लाख चौरासी हज़ार आठ सौ इकहत्तर का है, one lakh eighty four thousand eight hundred seventy one rupees. ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है TANUSHKA AUTO YAMAHA Madhyamgram Kolkata showroom का। शोरूम की सारी डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप मेरे को कमेंट कर देना अपनी सिटी का नाम, मैं आपको आपकी सिटी का Yamaha R one five V three का प्राइस बता दूंगा रिप्लाई करके। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, क्योंकि मैं ऐसे ही नई नई बाइक की और स्कूटर की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं दोस्तों। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।